नमस्कार दोस्तों दफेक्टाई में आपका स्वागत है लगातार हम आपको उन लड़कियों से मिलवारे हैं जो डेरा सचा सोदा में आती हैं आज हमारे साथ डेरा सचा सोदा में जाने वाली लड़की और डेरा सचा सोदा की ही होस्टल में रहने वाली वहां के स्कूल कॉल यहारे देडा सोचा होता था जी मैं फिफ्ट क्लास से यहां पर आईयू हैं और मैंने नाम भी सिकущ में ले लिया था और मैं यहां पर एड़्ट और नांइंथ मेंने इसी स्कूierung से फॉस्टल में विई रहती हैं होसिल में भी रहती हैं कैसा इंवायर्मेंट लगता को बहुत मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा इंवार्मेंट था वहां पे रहके हम सब को बहुत अच्छा-चा कुछ सीखने को मिलता था पिताजी भी आते थे हमें दर्शन देते थे और हमें बहुत कुछ अच्छी चीज़े सिखा के जाते थे एक लड़की होने के नाते मतलब बींग गर्ल कैसा मैसूस करते हो सेफटी को लेकर वहाँ पे बहुत ज़्याद हम लोग सेक्योर फील करते थे कोई ऐसा कुछ नी था कि भार से कुछ आ रहे हैं वहाँ पे तो कोई जेंट्स अलाओड ही नहीं थे इंफेक्ट हमारी वार्डन फीमेल थी कोई वहाँ पे जेंट्स थे इन गुरु जी आते थे वहाँ ट्रीट कैसे करते थे आप लोग बहुत बेटा बेटा कहके हमें बुलाते थे और मतलब हमें पास बठाके हमसे पूछते थे कैसे हो सब ठीक चल रहा है खाना पीना अच् कि अपगी किसी और बच्चे से सुना हो जा कभी दुट है कुछ भी नहीं था और फिर जो भी ख़बरें थी क्या कहना है आपका मैं तो यह कहना चाहती हूं कि भई जूट तो मतिफर लाओ क्यों इतना जूट बोल रहे हो जो हमने ते क्यों पूछ नहीं हमसे पूछ यहां सब्सक्राइब क्या वाले जूट फैला रहे हैं एक न एक दिन उनको भी पता चलेगा किया है लुटे-जूट पटो य हम से कुछ ऐसा हुआ नी कभी हमसे कुछ ऐसी बात नहीं और हमें मतलब बहुत अच्छे, अपने खुद के बच्चों की तरह ट्रीट करते हैं, बहुत ऐसा कुछ ही नहीं है सुसाइटी को क्या पता होगे, क्योंकि समाज के लोगों में हमारे देश की समाज की जो लड़किया हैं, उनके माइन में एक अलग शभी है, इमेडिया को देखकर अफएक्ट हो, डेरा में भी जाते हो, होस्टर में भी रहे हो, क्या बताना चाहोगे? एसा मतलब अब हाँ ये बात है आज आती है लोगों में क्योंकि भई लोगों से सुना है जूट बोलते हैं लोग तो भी हो जाता है इंपक्ट पड़ता है मन में कि हाँ हमने ऐसा सुना है तो फिर क्या पता कुछ ऐसा हो लेकिन जो सच्चाई है जो लोग वहाँ पर है क्या ह उनसे पुछो कि क्या है क्या नहीं तो ऐसा कुछ नहीं है जो बात फैलाई जा रही है मीडिया वालों से सब जूट है हम वहां रहे क्या है हमें बहुत अच्छा लगा हमारा यह था कि मैं तो यह सोच रही थी कि मैं अपनी ग्रैजुएशन भी भाई से करूं लेकिन कुछ ऐ जरूरत है संती जी की समाज को बिल्कुल जरूरत है इतने भलाई के काम करवाएं उन्होंने तो जरूरत क्यों नहीं होगी इतना नशा छुड़वाया है सफाय भ्यान करवाई हैं तो क्यों जरूरत नहीं हो सकती किसें को क्या पील करना चाओगे अब सरकार से संद्द यही कहूंगे कि जो भलाई के काम किया हैं उनको तो देखो एक बार यह जूट और आरोपों से तो कुछ होने से रहा जितने भलाई के काम करें उनको देखके चलो तो फिर भला ही है समाज में अच्छे काम करें हैं कितने तो तो फिर उनके वज़े से तो देखके एक बार करना चाहिए कि उनको छोड़ना चाहिए ऐसा सब जूट रोप लगाया हुए है उनके जो बहुत बदनेवाद जूटे रोप लगाया चाहरे हैं ये उस लड़की का कहना है जो डेरा सचा सोदा में बच्पन से आती है और होस्टल में भी रहती है बिलकुल जूटा बदनाम किया गया आखिर क्यों ये हमारे समाज की बेटियां समाज से सवाल कर रहे हैं इनसाफ क आप लोग भी अपनी राय कमेंड बॉक्स में जुरू डालिए देखते रहे हैं दफेक्ट आई बहुत बदनेवाद